हाय एवरीवन, मैं शिवांगी shivi creation DIY में आप सभी का स्वागत करती हूँ, जो आपका अपना चैनल है। आज मैं बात करने वाली हूँ कि सर्दियों में स्किन की आप कैसे केयर करें, कैसे आप सर्दियों में अपनी स्किन को डेड होने से बचाएं, चेहरे का जो ग्लो है आपका वो सर्दियों में बरकरार रहे, उसके लिए आपको क्या-क्या करना है, उसके लिए क्या उपाय आप कर सकते हैं, वो मैं आज आपको बताऊंगी। जो भी उपाय मैं बताऊंगी वो सब घरेलू होंगे, आपको उसके लिए बाहर से कुछ ज़्यादा प्रोडक्ट परचेस करने की ज़रूरत नहीं है, इस पे आपका ज़्यादा इन्वेस्टमेंट भी नहीं होगा। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। आ, वीडियो हम स्टार्ट करें उसके पहले मैं आप लोग से बस एक छोटी सी गुजारिश करना चाहूँगी। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो पसंद आने पे लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करिए, ताकि और लोगों को भी जो आ, मेरे वीडियोस के इन्फॉर्मेशन है और इससे जो मिलने वाले बेनिफिट्स हैं वो और लोगों को भी मिल सकें। चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज का वीडियो। तो क्या होता है, गर्मियों में हम अपने चेहरे का ज़्यादा केयर करते हैं। जब हम बाहर जाते हैं तो सनस्क्रीन लगाए बिना घर से बाहर नहीं निकलते हैं, लेकिन सर्दियों में हम ऐसा नहीं करते हैं। सर्दियों में हमें लगता है कि धूप तो दिखाई नहीं दे रही है, धूप तो है नहीं, तो हमारे स्किन को हार्म भी नहीं पहुंचेगा, लेकिन ऐसा नहीं है। स्किन को सबसे ज़्यादा नुकसान धूप से सर्दियों में होता है, गर्मियों की अपेक्षा अगर देखें तो। सर्दियों में हम अपने स्किन पे सनस्क्रीन इस्तेमाल नहीं करते हैं, जो कि हमें करना चाहिए। सर्दियों में जो धूप निकलती है वो दिखाई नहीं देती है, लेकिन वो आपके स्किन को इफ़ेक्ट करती है। और सर्दियों में और एक चीज़ होता है, ऐसे नॉर्मली हम गर्मियों में तो धूप में बैठ के धूप नहीं खाते हैं, लेकिन हम सर्दियों में सर्दी इतना होता है कि हम धूप खाते हैं बैठ के। मॉर्निंग टाइम में हो गया, जब सर्दी बहुत ज़्यादा होती है तो हम धूप में बैठ के थोड़ी देर धूप लेते हैं। तो उस टाइम हमें क्या चाहिए, हमें सनस्क्रीन का एक लेयर अपने स्किन पे लगा के रखना चाहिए। नॉर्मली ऐसे भी लगा के रखना चाहिए, लेकिन उस टाइम पे आपको बहुत ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है। तो उसके लिए आपको इतना ध्यान रखना है कि आप जब भी बाहर निकलें तो सनस्क्रीन का इस्तेमाल करें। चलिए ये हो गया बात सनस्क्रीन की, लेकिन अब हम घरेलू नुस्खों के बारे में बात करते हैं कि आपको और क्या-क्या करना है। सर्दियों में हमें प्यास कम लगती है तो हम पानी कम पीते हैं, लेकिन ऐसा नहीं करना है। अगर आप चाहते हैं कि आपकी स्किन ग्लोइंग बनी रहे, हमें पानी की अधिक मात्रा लेनी है। अगर हम सोचेंगे कि हमें सर्दी, वैसे भी बेसिकली क्या होता है, सर्दियों में प्यास लगती नहीं है, लेकिन अगर प्यास नहीं लगती है और आप पानी नहीं पी रहे हैं तो आपकी बॉडी डिहाइड्रेट हो जाएगी, और जिसकी वजह से आ, क्या होता है कि स्किन, जो आपकी स्किन है बहुत ज़्यादा डेड होती है, तो डेड स्किन बहुत ज़्यादा निकलता है, जिससे आपका फेस ड्राई हो जाता है, रूखा दिखता है, अनइवन दिखता है और मॉइस्चर स्किन पे दिखाई नहीं देता है, ऐसा बहुत ड्राई ड्राई सा फील होता है। तो उससे बचने के लिए आपको पानी का सेवन बहुत ज़्यादा करना है। तो ये हो गया, आपको पानी लेना है अच्छे से और साथ ही साथ आपको अपने स्किन को दिन में दो से तीन बार मॉइस्चराइज़ करना है। बिना मॉइस्चराइज़र लगाए आपको अपनी स्किन को नहीं छोड़ना है। मॉइस्चराइज़र ज़रूरी नहीं है कि मार्केट से परचेज़ किया हुआ मॉइस्चराइज़र। मॉइस्चराइज़र का मतलब ये है कि कोई भी ऐसा चीज़ जो आपके स्किन को मॉइस्चर प्रोवाइड करे, वो मार्केट से ली हुई क्रीम भी हो सकती है और आपका घर में रखा हुआ मलाई भी हो सकता है, शहद भी हो सकता है या और भी चीज़ें हैं जो आपकी स्किन को नरिश करती हैं। तो आपको नरिशमेंट लेने की ज़रूरत है। ये तो हम दिन की बात कर लिए कि दिन में आपको मॉइस्चराइज़र लगा के रखना है। साथ ही साथ आपको रात में भी मॉइस्चराइज़र लगा के रखना है। फेस को बिना मॉइस्चराइज़र को ठंडियों में नहीं छोड़ना है। तो सर्दियों में अगर आप मॉइस्चराइज़र नहीं लगा रहे हैं और या आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है तो उसके लिए आपको करना है कि आप ग्लिसरीन ले लीजिए और उसमें कुछ बूंदे, दो से चार बूंदे नींबू का मिला लीजिए उसका जूस और रोज़ वाटर और उसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए और एक शीशी में रख लीजिए। डेली का डेली रूटीन में रखिए, उसको क्रीम की तरीके से थोड़ा सा हाथ में लीजिए, अच्छे से रब कीजिए और उसको अपने फेस पे और अपने हाथ पैर में लगा के रखिए। रात भर रखिए और सुबह ल्यूकवार्म वाटर से आप उसको धो लीजिए। नहा, नहाते टाइम, आप नहाते टाइम तो गर्म पानी इस्तेमाल करते ही होंगे, तो बहुत ज़्यादा गर्म पानी नहीं, बहुत गुनगुना पानी हो, उससे आपको धुल लेना है। ये हो गया। साथ में अब हम बात करेंगे कि अगर आपकी फेस, आपका फेस बहुत ज़्यादा ड्राई है तो क्या आपको स्क्रब करना चाहिए? जी नहीं। जिस तरीके से हम गर्मियों में स्क्रब का इस्तेमाल करते हैं रेगुलर बेसिस पे, वैसे हमें सर्दियों में स्क्रब का इस्तेमाल नहीं करना है। स्क्रब करने से हमारे फेस से जो हम मॉइस्चर हो जा, होता है वो निकल जाता है। तो अगर आपके फेस पे ऑलरेडी मॉइस्चर कम है, ड्राई है आपकी स्किन, तो आप अवॉइड करिए स्क्रब करना। लेकिन अगर आपको ब्लैक हेड्स हैं बहुत ज़्यादा तो आप करिए, लेकिन कुछ घरेलू चीज़ें हैं उनका करिए। अगर स्किन आपकी ड्राई है तो उसके लिए आप स्क्रब के रूप में थोड़ा सा मलाई ले लीजिए और उसमें चीनी की थोड़ी सी मात्रा, एक चम्मच चीनी ले लीजिए, एक चम्मच मलाई ले लीजिए, उसको अच्छे से मिक्स करिए और चीनी बहुत अच्छे से गले नहीं और उसके पहले आपको उसका स्क्रब करना है। हाँ, चीनी का जो आ, वो है थोड़ा गल जाए, बहुत बड़े बड़े दाने नहीं होने चाहिए और उससे फिर आपको स्क्रब करना है। इससे क्या होगा, आपके ब्लैक हेड्स निकल जाएंगे और साथ ही साथ आपके फेस का मॉइस्चर नहीं जाएगा, फेस पे मॉइस्चर बना रहेगा। ये आप इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर आपको ये इस्तेमाल नहीं करना है तो आप इसकी जगह पे शहद ले लीजिए, उसमें थोड़ा सा बेसन डालिए, मिक्स करिए और दो बूंद नींबू का डालिए और उसका स्क्रब बना के आप अपने फेस पे लगाइए। थोड़ी देर उसको लगा के छोड़ दीजिए, हल्का सा जब ड्राई हो जाएगा फिर आप उसको पाँच मिनट के लिए मसाज करिए और ल्यूकवार्म वाटर से वॉश कर लीजिए। इससे आपके फेस पे मॉइस्चर बना रहेगा और ब्लैक हेड्स निकल जाएंगे आपके। तो इस तरीके से आप अपने फेस का केयर कर सकते हैं। साथ ही साथ आप अगर चाहें तो अंडा और शहद का मास्क बना के लगाइए, आधा घंटा के लिए रखिए और उसके बाद उसको रिमूव कर दीजिए। इससे भी फेस का ग्लो बना रहेगा और जो भी डेड स्किन हो जाता है, वैसे डेड स्किन की प्रॉब्लम सर्दियों में ज़्यादा होती है, तो उससे आपका फेस डेड स्किन निकल जाएगा तो ग्लो करेगा आपके फेस। अब ये हो गया लगाने की बात और केयर करने की बात। अब हम आ जाते हैं खाने पे। खाने में आपको जितनी भी मौसमी फ्रूट्स हैं, मौसमी वेजिटेबल्स हैं, उन सभी का इस्तेमाल करना है। खाने पीने में बिल्कुल भी कटौती नहीं करनी है। अगर आपका वेट बढ़ रहा है तो डोंट वरी, उसके लिए थोड़ा सा वॉकिंग करिए और रूटीन फॉलो करिए, वेट नहीं बढ़ेगा। और आप अगर रेगुलर डाइट लेते हैं तो आपका स्किन भी ग्लो करेगा और आपके हेयर भी अच्छे रहेंगे। तो बालों के लिए भी बहुत ज़रूरी है। सर्दियों में हम लोग क्या करते हैं, समटाइम्स हम हम लोग आग के किनारे बैठते हैं, हाथ को, पैर को अपने गर्म करने के लिए। उस टाइम पे आपको ध्यान देना है कि आप हाथ आग के बहुत नज़दीक नहीं लेके जाएं, धुएं वाले एरिए में नहीं बैठें। इससे आपकी स्किन डेड होती है, ब्लैक हो जाती है और कई सारी प्रॉब्लम्स होती हैं। तो थोड़ा अवॉइड करना है आपको, ध्यान रखना है। चलिए अभी वीडियो मेरा थोड़ा बड़ा हो जाएगा, अभी बहुत सारी चीज़ें बची हुई हैं बताने को और मैं कोशिश करूँगी मैं दूसरे वीडियो में पूरा आपको बता पाऊँ। चलिए बाय। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लोगों के साथ शेयर करिए और पसंद आए तो लाइक भी करिए।